हेलो एव्रीवन वेलकम बेक टू माई चैनल और मेरा नाम है सुनीता तो फ्रेंट्स अगर आप आलो की किसी भी तरह की प्रॉब्लम से परिशान है बहुत से चीजों को ट्राइ कर लिया है तो आज का वीडियो आपके लिए होने वाला है बहुत ज़दा हैल्फूल और इसका अगर आपके बाल वाइट हो रहे हैं उमर से पहले जा आपके बाल वाइट हो चुके हैं आपके बाल टूट रहे हैं बढ़ नहीं रहे हैं पतले हैं या फिर आपके बालों में ऐलो पेशिया है जी हां अगर आप ऐलो पेशिया से भी परिशान है ना तो यह उस बीमारी को भी खतम कर देगा बिल्कूल जड़ से तो यह आईलवैदी का तेल है कौन सा तेल है किस तरह से वर्क करता है सारा मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूं तो वीडियो में एंट तेक्स जरूर बने रहेगा तो फ्रेट्स इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आ आईलवैदी के और देशी द्वा के रिलेटर और साथ ही इसको मैंने यूज किया है और बहुत ही अच्छा जर्ट आया है तो मैंने सोचा आपके साथ डेफिनेटली इसको शियर करना चाहिए क्योंकि यह प्रॉबलम है ना बहुत ज़दा बढ़ गई है इवर यह जो प्र आई करना है सारा बताया था जिससे आप लोग उने बहुत ज़दा पसंद किया है पर क्या होते है कर आगे से जो बाल आएंगे उनको वाइट आने से रोकेगा अगर आपके जो बाल आएट हो चुके है उनके लिए क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगी तो वीडियो में तक जुरूर बने रहीगा तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक बात और शेर कर दो कि यह कोई भी स्पॉंसर वीडियो नहीं है मुझे इसके कोई भी पैसे नहीं मिल रहे है तो चलिए फ्रेंग्स बीना देर के हुई आज के वीडियो को शुरू कर ले कर दिया है तो थैंक्स अलोट अगर आपका कोई भी सुझेशन है मुझे कुमेंट शेक्शन में जरूर बताईएगा तो चले बीना देर के हुई आज के वीडियो को शुरू कर लेते तो चले लेट्स केट स्टार्टीट तो फ्रेंड्स ये है वो तेल जो की है आयरवेदिक मैडिसन तेल यहां पे लिखा हुआ है और जिसका नाम है माहा भ्रिंग राश तेल ये आपको किसी भी इंडियन सूपर मार्किट से मिलेगा ये ओनलाइन मैंने नई बाई किया मैंने लोकल मार्किट से ही बाई किया है तो आपको राम से मिल जाएगा तो इसके उपर इन्होंने साफ मैंशन किया हुआ है कि ये बालो के जढने से रोकता है सफेध होने से रोकता है बालो में डेंडर्फ हो तो उसको रोकता है ऐलोपेशिया को रोकता है गंजा पंजो हो जाता है ऐलोपेशिया के सारन उसको ठ तो अगर आप इसको सोने से पहले लगाते हैं तो नीन की प्रॉबलम भी ठीक हो जाती है और यहां पे लिखा है कि आप इसको सोने से पहले 10-15 मिनद तक अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए और उसके बाद सो जाएए तो आप देखोगे कि थोड़े ही दिनों में आपके बाल जड़ी बूटियों के नाम है और यहां पे इनोंने हिंदी में इंग्लिश में सब कुछ मेंशन किया हुआ है तो फ्रेंग यह जो तेल है बहुत ही अमेजिंग काम करता है एक मैजिक की तरह करता है अगर आप बहुत सी चीजों को ट्राइ करके ठक चुके हैं तो प्लीस आप एक बार इसको ज़रूर ट्राइ कीजिए यह कोई भी स्पोंसर वीडियो नहीं है क्योंकि बहुत अच्छा तेल है इसलिए मैं बाप से बार बार कह रही हूँ और जो इसका प्राइज है वो सिर्फ दो सो पांच रुपे 205 रूपिस का है तो फ्रेंग यहां पे आपको बो मिक्स हो जाते हैं इस तरह से नहीं रहते हैं तो जब भी आप इसको लगाएं पहले अच्छे तरह से शेक कर लीजिए और फिर उसके बाद आप इस बॉटल को थोड़े से वाम पानी में रख लीजिए ताकि यह थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और उसके बाद इसको आपको अ होती है तो इसमें यह आयरवैदिक है एक मैडिसन है तो यह बहुत ही अच्छी फ्रेग्नेंस है इसकी बहुत ही ज्यादा और बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि आपने ओयल लगाया है बहुत माइल सी है और जो वर्क करता है वो तो अमेजिंग काम करता है अगर आपकी है इसको पर्सनली यूज किया है तो बहुत जल्दी बीना मैडिसन से इसने मेरे हैड़ी को भी ठी कर दिया तो यह बहुत अच्छा हैडी के लिए भी काम करेगा अगर आपका सीथ बार बार दर्द होता है तो यह बहुत ज्यादा अच्छा है तो इसको आप अपने उपर इसको यूज कर चुकी हूँ दो से तीन बार और बहुत अच्छे से उन पर भी ये काम किया है तो जैसी हम इसको उपन करेंगे तो देखिए अंदर से जो ओइल है वो ग्रीन कलर का ओइल है बिल्कुली अलग सा एक कलर है और ये बहुत ही अच्छे तरह से वर्क करता है तो यहाँ पर अगर आपके बाल वाइट है तो यह उसी टाइम पर रोक देता है तो इसको आपको वीक में तीन से चार बर अच्छी तरह से मसाज करके सो जाना है और अगर आपके बालों में एलोपेशय की प्रॉबलम है तो उसको भी ठीक करता है यहाँ पर आपके गंज पड़ी है वहाँ पर आप इसको रो अच्छी तरह से मसाज कीजिए और उसके बाद हरबल शैंपू से वाश कर लीजिए तो आप देखोगे विदिन वन मंत में आपके बाल आना शुरू हो जाएंगे बाल लंबे होंगे काले होंगे घने होंगे पर अगर आपके बाल जो ह बताईएगा क्योंकि यह बहुत अच्छा तेल है जो मैंने आपके साथ शियर किया है तो चली अब मैं बताती हूं कि अगर आपके बाल सफेद हो चुके हैं तो आपको क्या करना है आपको ओयल तो अप्लाई करना ही है साथ में आपको वीक में एक बाई ये पैक भी अगर आप अप्लाई करोगे तो आपके जो सफेद बाल हो चुके हैं तो वो आपके काले हो जाएंगे सबसे पहले आपको लेने हैं लोहे की कडाई तो यहां पर मैं आपको जितना स्लूशन बना के दिखा रही हूं आप उस हिसाब से कम जादा अपनी बालों के इसाब से कर सकते को 실파ते हैं तो यहां पी जासे कि मैने वन कप लिया है पानी का तो उस हिसाब से मैं सारस आपको मेर्मिंट बताओंगी तो आप कम ज़यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं तो यहां पर मैंने लिए है दो लॉंग लॉंग बहुत अच्छे से हमारे बालों को काला करने में help करता है तो यहाँ पे लिया है मैंने 1 टेबल स्पून चाय की पत्ती का उसके बाद 1 टेबल स्पून कलोंजी सीट का मैंने powder बना के रखा है आप साबूत भी डाल सकते हैं वन टेबल स्पून लेना है आमला पाउडर का ये भी मैंने घर पे ही बनाया है तो आप भी घर पे बना लीजिए प्योर आप लीजिए और उसके बाद आप जिस भी स्पैचुला को यूज कीजिए उसको लग से रख लीजिए क्योंकि कलर नहीं जाता तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है तो अभी ध्यान से सुनने वली बात ये है कि इसको आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर कर देना है और बीच बीच में हलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि ये आदा ना रह जाए इसका पानी आदा रह जाना चाहिए तो इस पानी को आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से बना लेजिए तो अभी आप देखें ये आदा हो गया है और बहुत जादा कलर भी ब्लैक हो गया है तो इसके बाद इसको चान लेना है चानने के बाद उसी कड़ाई में फिर से इसको डाल देना है तो इसके बाद जो आप मेहंदी यूज़ करते हैं जो बहुत अच्छा कलर दे वो वाली मेहंदी लेनी है और इसके बाद इसको mix कर देना है mix करने के बाद इसका जो बिल्कुल भी ठीक नहीं रखना है थोड़ा सा liquid ही इसको रखना है और इसको ढख देना है पूरी रात के ल के उपर लगा लेना है रूट्स में भी अप्लाई करना है रूट्स में लगाने से ये बहुत अच्छे से वर्क करेगा जो आपके आगे से बाल आएंगे वो वाइट नहीं आएंगे और आपके बाल बहुत ज़्यादा healthy भी हो जाएंगे इसको one hour के लिए आप रखे और उ यूज कर सकते हैं तो इससे आपके बालों का सफेध होना तो बंद होगा साथ ही साथ आपके बालों का गिरना बंद होगा आपके बाल लंबे और घने होंगे तो आप इसको week में दो से तीन बार भी यूज कर सकते हैं साथ ही साथ आप अगर तेल को भी apply करेंगे तो आप द अच्छा लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शियर जरूर कीजिएगा थैंक्स फूर वाचिंग तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर बाबाई